हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे आर ओ ए आर ओ की वैकेंसीज़ के बारे में कि कैसे हम इस साल सही तरीके से पढ़ के R O A R O में जॉब पा सकते हैं, ठीक है। क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि हमें इस साल सिलेक्शन मिल जाए, ठीक है, और क्या इसका सिलेबस है, उस हिसाब से आज हम मैं उसको बताऊंगा कि आप इस तरीके से पढ़ें पढ़ते हैं तो आपका डेफिनेटली आपके 180 नंबर आएंगे, 200 में से 180 नंबर। तो बात करते हैं कि क्या तरीका अपनाना चाहिए। तो पहले जो इसका टॉपिक है, जो इसके सिलेबस है, उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो पहले हम देखते हैं क्या है कि एग्ज़ाम का जो जो एग्ज़ाम है, मैक्सिमम मार्क्स और मैक्सिमम क्वेश्चन। तो पहला जो है paper one multi multiple choice होगा 200 नंबर का, ठीक है, और 200 नंबर के क्वेश्चंस भी होंगे। दूसरा आपका क्या होगा, कंप्यूटर, जो 50 नंबर का होगा और मैक्सिमम क्वेश्चन जो भी होंगे वो भी 50 नंबर के होंगे। बात तो टोटल हो गया 250 नंबर का। अब हमें करना क्या है कि किस सब्जेक्ट पे हमें ज़्यादा फोकस करना है जिससे हमें इस साल सिलेक्शन मिल जाए, और कौन-कौन से सब्जेक्ट से, कौन-कौन से टॉपिक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो वो मैं पहले बताता हूँ, फिर उसी हिसाब से हमें तैयारी करनी है। तो बात करते हैं कि हमें फोकस ऑन कौन से टॉपिक्स पे फोकस करना, आर ओ ए आर ओ में किससे ज़्यादा क्वेश्चंस बने थे, ठीक है। तो पहला जो बना था कि साइंस से जो क्वेश्चन आए हैं आर ओ में तेरह क्वेश्चन है, ए आर ओ में ग्यारह क्वेश्चन आए। हिस्ट्री में क्या है कि आर ओ में बारह आए थे और ए आर ओ में बारह आए थे, ये सन 2019 का है। इंडियन नेशनल मूवमेंट में क्या था, दस नंबर के आर ओ में पूछा गया था और तेरह नंबर का ए आर ओ में भी पूछा गया था। कल्चर में क्या था, दो नंबर का पूछा गया था आर ओ में और ए आर ओ में चार नंबर का पूछा गया था। इकॉनमी में क्या करा था, छः नंबर का इकॉनमी में और छः मतलब आर ओ में और छः नंबर का ए आर ओ में भी पूछा गया था। पॉलिटी में क्या करा था कि पॉलिटी में तीन नंबर का और ये इधर क्या था, पाँच नंबर का पूछा था। जियोग्राफी में आर ओ में पूछा उन्नीस नंबर का और ए आर ओ में पंद्रह नंबर का। तो हमें पहले सबसे पहले क्या करना कि जियोग्राफी पे भी ध्यान रखना है हमको, ठीक है। फिर बात करते हैं, मैं सबको बताऊंगा धीरे धीरे। एनवायरनमेंट में पाँच नंबर का और इधर ए आर ओ में छः नंबर का पूछा था। एग्रीकल्चर में छः चार नंबर का था और ए आर ओ में तीन नंबर का, ठीक है। सेंसेक्स में एक नंबर का और ये मतलब ए आर ओ में चार नंबर का। अर्बनाइजेशंस में दो नंबर का पूछा गया था और इधर क्या कर रहा था, दो नंबर का भी ए आर ओ में भी पूछा गया था, ठीक है दोस्तों। तो बात करते हैं कि उसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स में पूछा गया था चौदह नंबर का, ठीक है, और इधर क्या था, ए आर ओ में तेरह नंबर का पूछा गया था। यूपी के जीके में जो है तेरह नंबर का आया था, ठीक है, आर ओ में, और ए आर ओ में क्या था, बारह नंबर का आया था। रीजनिंग में बारह नंबर का था, ठीक है, ए आर ओ में, और ए आर ओ में क्या था, बारह नंबर का, ठीक है। हिंदी में चौदह नंबर का आर ओ में था और ए आर ओ में बारह नंबर का था, ठीक। इंग्लिश में क्या था, पचास में पचास है और कंप्यूटर में बीस में बीस। अब हमें बात करनी है क्या कि कौन-कौन से टॉपिक हमें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हमें साइंस, ठीक है, ये जो तेरह नंबर का आया है इसको कवर करना है। फिर उसके बाद ये तो इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ये दो, तो इसको तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और बात करते हैं ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी आपको बहुत सही से पढ़ना है।
क्योंकि ज्योग्राफी बहुत ज़्यादा पूछी गई है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि ज्योग्राफी से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने हैं, ठीक है। ये आपके टॉपिक हुए जो जिससे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो ये तो आपको पढ़ना ही है, ठीक। फिर बात करते हैं कि इसमें के बाद है current affairs. Current affairs major topic है, तो इसको आपको सही से पूरा पढ़ लेना है, ठीक है। यूपी की जीके पे, पे ध्यान देना है, ये आपका कवर हो ही जाएगा। और इंग्लिश के लिए आपको करना क्या है कि एसएन पब्लिकेशन और मिरर और कॉमन एरर को ले लेना है और उसी से ही लगाना है। और previous year antonym synonyms one word substitution आपको पढ़ लेना है। पैसेज अगर आता है तो पैसेज भी आपको सही से पढ़ लेना है, ठीक है। बात करते हैं क्या कि अगर देखिए R O R O vacancy जो है सब बहुत यूपी के सभी लोग बैठते हैं, यूपी के जितने भी पीसीएस की तैयारी करने वाले बंदे हैं सब बैठते हैं, ठीक है। क्योंकि क्या है कि एक तो पावरफुल जॉब है, आर ओ आर ओ इतना मजाक नहीं है, पेपर इतना ईजी भी नहीं बनता है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका जो पेपर पैटर्न होता है, अगर कोई भी, कोई भी स्टूडेंट जो थोड़ा बहुत भी पढ़ता हो, एसएससी की तैयारी कर भी रहा होगा ना, तो उसके भी 120 नंबर आ जाएंगे। लेकिन अगर आप ये सोचें कि 120 नंबर आ जाएं और हम पास हो जाए तो ऐसा होगा नहीं, ठीक है। आपको करना क्या है कि 120 तो आप कभी भी एग्ज़ाम दे के भी नॉर्मल एक हफ्ते बाद भी आप एग्ज़ाम दें तो आपके 120 आ जाएंगे, लेकिन 120 में सिलेक्शन नहीं होना। आपको करना क्या है, 120 तो आना ही है, 60 और बढ़ाने हैं, यानी कि 200 में से 180 जिस, जिस भी विद्यार्थी के नंबर बनते हैं तो समझ लीजिए वो पास हो जाएगा, उसको कहीं पे भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब क्या करना है कि 120 तो बन जाएंगे, ठीक है। ये जो 60 नंबर बढ़ते हैं, ठीक है, बनाने हैं हमको, तो उसके लिए तथ्यात्मक चीज़ों का हमें अध्ययन करना पड़ेगा, मतलब थियो फैक्चुअल चीज़ें, हिस्ट्री की सब फैक्चुअल चीज़ें पढ़नी होगी, करंट अफेयर्स बिल्कुल कायदे से पढ़नी पड़ेगी, जियोग्राफी भी फैक्चुअल चीज़ें, चीज़ों में पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। अब ये क्या है कि जो हमारे गलत होते हैं वो होता क्या है कि हम जो इजी क्वेश्चंस होते हैं वही गलत कर देते हैं। हमें क्या करना है, हमें ये नहीं करना, हमें करना क्या है कि इजी को पूरे पूरे जितने भी इजी क्वेश्चंस आए हैं वो तो सही करना ही है, प्लस उसके साथ क्या करना है, जो कठिन क्वेश्चन है उसको भी सही कर लेना है, ठीक है। अगर ये रणनीति अपनाते हैं कि इजी क्वेश्चन गलत नहीं हुआ, टफ क्वेश्चन हमने सही कर दिए, तो आप ये सोचिए आपका सिलेक्शन पक्का है। क्योंकि गलत जो सिलेक्शन उनका नहीं होता जो इजी क्वेश्चन ही गलत कर के आ चले आते हैं, ठीक है। टफ क्वेश्चन गलत करते हैं वो तो अलग की बात है, लेकिन जो इजी क्वेश्चन ही गलत करके आ जाते हैं उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो आपको क्या करना है कि डे बाय डे जो भी आप पढ़ें उसको शाम तक या हर दूसरे या तीसरे दिन आप उसको रिवीजन कर लें, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो याद करने की क्षमता जो होगी वो और बढ़ जाएगी और आपको रटना नहीं, एक बार भी रटना नहीं है, उसको रिवीजन रोज़ाना करना है। जो आपने पढ़ा उसको रिवीजन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि आपको हर चीज़ें याद होने लगेंगी, आ, आपको पता भी नहीं चलेगा लेकिन वो चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। और, और दूसरी बात ये कि मैं मैक्सिमम मिनिमम में आपको छः से सात घंटे पढ़ने ही है। अगर छः से सात घंटे आर ओ आर ओ में आप नहीं पढ़ते हैं तो ये आप मान लीजिए आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो छः से सात घंटे आपको पर डे पढ़ना ही है। जैसे मैंने इसमें लिखा भी है कि शुरू से, हाँ दूसरा क्या कि आपको शुरू से ही टाइपिंग पे ध्यान देना है, ठीक है। टाइपिंग में जो 50 नंबर का, अगर उसके उसमें से 45 नंबर नहीं आते हैं तो आप पास नहीं होंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि टाइपिंग करना है और ये नॉर्मल टाइपिंग नहीं रहेगी, आपको कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड या जितने भी जैसे कोई भी अपराधी मामले में जो कचहरी में चलते हैं उनसे रिलेटेड जो मामले आते हैं उन पे आपको टाइपिंग करनी है। ये नहीं कि कोई भी बुक से लिया और टाइपिंग करने लगे, वो नहीं है, ठीक है। आपको क्या करना है कि जो मामले आते हैं संज्ञान में होते हैं, जो कोर्ट में मामले चलते हैं, उनसे रिलेटेड आपको वर्ड टाइप करना है, तभी आपकी टाइपिंग निकलेगी, ठीक है। फिर क्या करना है, पर डे एक एस टी आपको, देखिए मैंने मेंशन करा है, पर डे आपको एक एस टी देनी ही है, ठीक है। फिर उसको एनालाइज करना कि किस टॉपिक से हम मेरा मार्क्स कम हो रहा है। फिर उसके बाद क्या करना है कि आपको उसको सॉल्व करते चले जाना है, ठीक है। फिर सॉल्व करना है, उसके डाउट को क्लियर करना है। फिर क्या करना है कि आपका मेन जो गोल है वो 200 में से 180 लाएंगे तो पास होना है, ठीक है। वो पास हो जाएंगे आप, ये क्लियर हो जाएगा कि इस साल आपको नौकरी मिल जाएगी। निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो आपको 200 में से 200 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, पूरे पूरे, कोई भी छोड़ना नहीं है, चाहे आए चाहे ना आए, आपको पूरा सॉल्व करना है, ठीक है। उसके बाद आपको प्रीवियस ईयर्स के पेपर लगाने ही हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर नहीं लगाते हैं तो आपको पैटर्न मालूम नहीं चलेगा कि कैसा पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपको प्रीवियस ईयर के पेपर भी कंप्लीट करने हैं इसी मतलब घंटों में, जितना मैंने आपको बताया छः से सात घंटे में प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कर लेने हैं। इंग्लिश के लिए हमने बता दिया। कंप्यूटर की बात करते हैं, कंप्यूटर के लिए आपको करना क्या है, किरण पब्लिकेशन की आप ले लीजिए, उसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। उसको सॉल्व नहीं, उसको रट डालिए, ठीक है। आए हुए क्वेश्चन जितने भी हैं पुराने जो भी प्रीवियस ईयर्स के, उसको पढ़ डालिए कायदे से, ठीक है। तो आपका कंप्यूटर कहीं से गलत नहीं होगा, ठीक। इसके लिए आपको बस वही है, मोर देन सफिशिएंट। अगर आप इस तरीके से तैयारी करते हैं तो आपका पक्का इस साल हो जाएगा, ठीक है। और Allahabad highcourt में ऐसा कोई यूपी का एसएससी का कोई बंदा ऐसा है ही नहीं जो ना निकाल पाए। बस कर, गलती क्या होती है कि हम क्वेश्चंस को जो हमारे इजी क्वेश्चंस है वही छोड़ देते हैं या वो गलत हो जाते हैं। इस बिहाफ से हमारा क्या होता है, सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो हमको इजी गलत नहीं करना है, टफ हमें सही कर लेना है, सिलेक्शन आप पा जाएंगे, ठीक है। ये मैंने आपको बता ही दिया। ये इस तरीके से अगर आप फॉलो करते हैं, आप पर डे इस तरीके से पढ़ाई करते हैं, तो समझ लीजिए कि इस साल तो आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। टाइपिंग पे ज़रूर ध्यान दीजिए, टाइपिंग क्या है, इंपॉर्टेंट है, तो टाइपिंग पे आप लग जाइए, ठीक है। रोज़ाना आधे घंटे आप टाइपिंग दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप फॉलो कर लीजिए। हाँ, दूसरा, कहीं पे भी अगर आपको पेड कोर्सेज मिलता है तो आप ज्वाइन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि क्या होता है वो उसी अकॉर्डिंग आपको अपडेट करते रहते हैं, ठीक है। तो उस, उसको आप पक्का आप ज्वाइन कर लीजिए, तो आपको दिक्कत नहीं होगी कि क्या मतलब पूछेगा।